हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel V I P advancetech में। तो आज क्वेश्चन नंबर 155 तक हम कंप्लीट कर चुके थे लास्ट वीडियो में। अब जो इस वीडियो में हम क्वेश्चन देखेंगे 156 से और 164 तक देखेंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन में हमसे कह रहा है guys, the radial offset at distance x from the point of commencement of curve of radius r is given by. Guys आप लोगों से रेडियल ऑफसेट के बारे में पूछा है। लास्ट वीडियो में मैंने आपको सेटिंग आउट जो कर्व होता है हमारा, उसके मैंने मेथड्स बताए थे कि कौन-कौन से मेथड होते हैं हमारे जिसकी हेल्प से हम एक कर्व को सेटिंग आउट कर सकते हैं, और सेटिंग आउट का मतलब भी बताया था, ठीक है। तो उन्हीं में से एक मेथड हमारे पास है रेडियल ऑफसेट मेथड। तो उसी में हमसे कह रहा है कि हमको बताना है कितना होगा, जिसकी जो आपकी डिस्टेंस दे रखी है वो एक्स दे रखी है और जो रेडियस है वो आर है। इन चार ऑप्शन में सही आंसर बताएंगे कमेंट करके सही आंसर क्या होगा। सब लोग आंसर करेंगे गाइस क्वेश्चन नंबर 156 का। बिल्कुल गाइस देखो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। चलो बात करेंगे कि क्या आपके पास रेडियल ऑफसेट मेथड होता है। एक बार मैं आपको सारी चीज़ें बताता हूँ, ठीक है। देखो गाइस मैंने आप लोगों को बताया था सेटिंग आउट ऑफ कर्व का मतलब क्या होता है। कोई भी कर्व अगर आपने ड्रॉ किया है तो उसको आप किस तरीके से एग्जीक्यूट करोगे आपका ग्राउंड पर, ठीक है, वो आपका क्या कहलाता है, सेटिंग आउट ऑफ कर्व कहलाता है। उसके मेथड होते हैं, कितने तरीके के मेथड होते हैं वो मैंने आप लोगों को बताया था लास्ट वीडियो में। एक बार और आप देख लो कि परपेंडिकुलर ऑफसेट मेथड आपके पास होता है, रेडियल ऑफसेट मेथड होता है, offset from chord produced method होता है, एक deflection angle, one theodolite method, tangential angle method, Rankine theodolite method होता है, ठीक है। और एक आपके पास होता है टू थियोडोलाइट मेथड, ठीक है। ये आपके पास मेथड होते हैं गाइस, सारे के सारे मेथड इंपॉर्टेंट है और सभी से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखेंगे। चलो गाइस अब जो क्वेश्चन में हमसे पूछा था उसके बारे में बात करेंगे। मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर आपके पास कोई भी सिंपल सर्कुलर कर्व है, यदि आप उससे टेंजेंट ड्रॉ करते हो, ठीक है, तो इस तरीके से आपके पास उसकी रेडियस मिलती है, सेंटर पॉइंट मिलते हैं, ठीक है। तो इस डिस्टेंस के बारे में हमसे कह रहा है, और ये हमारा जो पॉइंट ऑफ कमेंसमेंट होता है, यहाँ से हमें डिस्टेंस दे रखी है एक्स, तो हमको बताना है ये डिस्टेंस कितनी होगी, ठीक है। तो इस डिस्टेंस को कैसे कैलकुलेट करेंगे गाइस, चलिए एक बार मैं आपको डायग्राम दिखाता हूँ, ठीक है। इस डायग्राम को आप नोटिस कीजिए, ये डायग्राम आप लोगों को डिस्प्ले हो रहा होगा। इसमें देखो एक कर्व हमने लिया है, ठीक है, और इस कर्व की रेडियस हमने कितनी ली, आर ली है, ठीक है। और यहाँ पे भी ये रेडियस are होगी, लेकिन इस पॉइंट से टी वन से, ठीक है, जो पॉइंट ऑफ कमेंसमेंट है यहाँ से हमने जो डिस्टेंस ली वो कितनी ली, एक्स ली है, ठीक है, और वो पॉइंट हमने लिया है ए, ठीक है। ये सेम पॉइंट, पॉइंट आपका इंटरसेक्शन वाला पॉइंट होता है, जो आपका इस पॉइंट से जब हम क्या लेंगे एक इंटर, जो आप टेंजेंट लाइन अगर लोगे आप, तो वो ए पॉइंट पे ही आपकी कट करेगी, ठीक है। तो ये जो पॉइंट आपको मिलेगा यहाँ तक कि हमने डिस्टेंस ली एक्स, ठीक है, ये सेम डिस्टेंस इधर भी एक्स ही होगी, क्योंकि दोनों डिस्टेंस क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। अब गाइस हम लोगों को पता है कि कोई भी अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं और वो रेडियस से क्या करेगी, एकदम 90 डिग्री का एंगल बनाएगी, क्योंकि वो एक दूसरे की क्या होंगी, परपेंडिकुलर होंगी।
जब ये एंगल हमारा 90 डिग्री हो गया तो ये हमारा क्या बन गया गाइज, एक ट्रायंगल बन गया। जब ये ट्रायंगल बन गया हमारा, ये रेडियस हमारे पास आर है, ये डिस्टेंस एक्स है, तो पूरी डिस्टेंस हमें ये ओ एक्स, ओ एक्स हमको फाइंड आउट करना है, तो टोटल कितना हो जाएगा, ओ एक्स प्लस के आर, ये तो टोटल डिस्टेंस हो जाएगी। तो इसमें हम क्या लगाएंगे, ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे। जब पाइथागोरस थ्योरम हम लगाएंगे गाइज तो यहाँ पे हमारा लगाने के बाद क्या आएगा, ओ एक्स प्लस के आर का स्क्वायर इज इक्वल टू जाएगा आर स्क्वायर प्लस के एक्स स्क्वायर। और जब यहाँ से आप इस ओ एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करोगे तो ओ एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करने के बाद आप लोगों के पास सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, कुछ इस तरीके से आप लोगों के पास ये सॉल्यूशन आ जाएगा। जो एग्जैक्ट रिलेशन होता है आपके पास under root R square plus के एक्स स्क्वायर माइनस के आर, ठीक है, ये आपके पास रिलेशन होता है। और जो अप्रोक्सीमेट हम कैलकुलेशन करते हैं वो इस फॉर्मूले की हेल्प से करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखोगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। जेई में तो बहुत मुश्किल से क्वेश्चन बनता है, लेकिन असिस्टेंट इंजीनियरिंग के एग्जामिनेशन में यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ट्रांजिशन कर्व से रिलेटेड क्वेश्चन है गाइज। कर्व के बारे में गाइज मैंने आप लोग को हाईवे इंजीनियरिंग में काफ़ी अच्छे से पढ़ा रखा है, एक बार यहाँ पे भी हम देखेंगे। If R is the radius of the curvature at any point of transition curve and L is the distance from the beginning of the transition curve to that point, then the ideal transition curve. Guys आप लोगों को रिलेशन बताना है, यहाँ पे एल जो है आपकी वो क्या है, लेंथ है, जो आपका डिस्टेंस है from the beginning point of the transition curve, ठीक है, और आर जो है उस ट्रांजिशन कर्व की रेडियस है। तो आप लोगों को रिलेशन बताना है कि एल में और जो रेडियस है उसमें क्या रिलेशन होगा आपस में, ठीक है। जल्दी से सब लोग आंसर करेंगे, चार ऑप्शन आप लोगों के पास हैं, सब लोगों का आंसर मेरे पास आना चाहिए गाइज। क्वेश्चन नंबर 157 का देखो गाइज, इसका जो सही आंसर है ना ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। चलो एक बार इसके सॉल्यूशन के बारे में बात करते हैं गाइज। यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ें आप लोगों को मेंशन करेगी। इस पॉइंट में आप लोगों को लिखा हुआ if R is the radius of the curvature at any point of transition curve and L is the distance from the beginning of the transition curve to that point, then the for ideal transition curve L is inversely proportional to the radius of curvature, ठीक है। ये आप लोग ध्यान रखना गाइस, जो लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व होती है वो क्या होती है, जो आपकी फॉर्मूला होता है रेडियस होती है उसकी, ठीक है, उसके क्या होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। अगर आपको इसमें लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व निकालने के फॉर्मूले देखने तो हाईवे इंजीनियरिंग में मैंने काफ़ी अच्छे से करा रखे हैं, कई केस में आप लोगों को बता रखा है कि किस तरीके से हम लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व निकालते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर एक बार आप उसको विजिट कर सकते हो और वहाँ से आपको पता लग जाएगा फॉर्मूले से कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। चलेंगे गाइस, देखो यहाँ पे काफ़ी क्वेश्चन हमें करने होते हैं तो इसलिए मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन का डिस्कस करेंगे, क्वेश्चन नंबर 158 का, ठीक है। If the angle of uh, intersection and radius of simple circular curve are 120 degree and 700 meter respectively, then guys आप लोगों को बताना है, यहाँ पे हमको दे रखा है कि एंगल ऑफ इंटरसेक्शन दे रखा है 120 डिग्री और जो रेडियस हमको दे रखी है सिंपल सर्कुलर कर्व की वो 700 मीटर हमको दे रखी है। तो आप लोगों को बताना है लेंथ ऑफ कोड जो होगी वो 700 मीटर होगी, या लेंथ ऑफ कर्व जो होगा वो 700 बाई टू मीटर होगा, या ऑप्शन ओनली वन करेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे ये दो ऑप्शन आप लोगों को दे रखे हैं, इन दोनों स्टेटमेंट में एक तरीके से दोनों स्टेटमेंट हमको दे रखे हैं, तो बताना स्टेटमेंट वन करेक्ट है, टू करेक्ट है, दोनों करेक्ट हैं, कोई भी करेक्ट नहीं है, ठीक है। तो गाइज मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बताया था कि जो भी हमारा सिंपल सर्कुलर कर्व होता है, किस तरीके से हम लेंथ ऑफ कॉर्ड निकालते हैं, किस तरीके से लेंथ ऑफ हम कर्वेचर निकालते हैं, किस तरीके से एंगल डिफ्लेक्शन एंगल निकालते हैं, सारी चीज़ें आप लोगों को लास्ट वीडियो में डिस्कस करी हुई हैं, ठीक है। वहाँ से एक बार आप उन चीज़ों को देखिए और मैं इसका सॉल्यूशन आप लोगों को कराता हूँ, ठीक है। आप लोगों को याद होगा गाइज यहाँ पे हम लोग क्या दे रखा है, जो इंटरसेक्शन एंगल है वो दे रखा है 120 डिग्री और जो रेडियस है 700 मीटर वो गिवन है, ठीक है। तो मैंने एक रिलेशन आप लोगों को बताया था जो हमारा किस में होता है, जो हमारा इंटरसेक्शन एंगल अल्फा होता था, ठीक है, और जो डिफ्लेक्शन एंगल क्या होता था वो डेल्टा होता था। इन दोनों में मैंने आप लोगों को ये रिलेशन बताया था, ठीक है। I think आप लोगों को ये याद होगा। तो गाइस जब आप इसको सोल्व करोगे तो अल्फा is equal to कितना जाएगा, वन एट्टी माइनस के डेल्टा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों को क्या दे रखा है, अल्फा दे रखा है वन ट्वेंटी। जब आप अल्फा की वैल्यू वन ट्वेंटी रखोगे, सोल्व करोगे तो डेल्टा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्सटी डिग्री, यानी कि हमारे पास जो डिफ्लेक्शन एंगल आ गया वो कितना आ गया, सिक्सटी डिग्री आ गया। क्लियर है। चलो अब उसके बाद लेंथ ऑफ कॉर्ड जो हमसे पहला क्वेश्चन में पूछा था, तो गाइस लेंथ ऑफ कॉर्ड जो पहला ऑप्शन था वो निकालेंगे, उसका फॉर्मूला होता है two R sine delta by two. आप कहोगे सर पहले ये बताओ डेल्टा निकाला क्यों? देखो हमारा जो फॉर्मूले में होती है हमको डेल्टा की रिक्वायरमेंट होती है, जो कि हमारे पास डिफ्लेक्शन एंगल होता है। तो जो हमें इंटरसेक्शन एंगल दे रखा था उसकी हेल्प से हमने निकाला इंटर डिफ्लेक्शन एंगल, और उस डिफ्लेक्शन एंगल को हम इस फॉर्मूले में पुट करेंगे, ठीक है। तो पुट करने के बाद क्या है गाइस, जब सारी वैल्यू आप पुट करोगे तो पुट करने के बाद आपको 700 मिल जाएगी, क्या, लेंथ ऑफ कॉर्ड, ठीक है। तो लेंथ ऑफ कॉर्ड आप लोगों को 700 मिल गई, और यही हमसे ऑप्शन नंबर वन में दे रखा था, ठीक है, स्टेटमेंट वन में, यानी कि स्टेटमेंट वन तो हमारा सही हो गया। नेक्स्ट बात करेंगे लेंथ ऑफ कर्व की, ठीक है, जो ऑप्शन नंबर बी में यानी कि स्टेटमेंट टू में हमसे पूछा था, तो उसका फॉर्मूला मैंने आप लोगों को ये बताया था, ठीक है, आप लोगों को याद भी होगा, जिसमें मैंने आप लोगों को इसको सोल्व करके बताया था। लेंथ एक छोटे से पोर्शन की होगी और जो टोटल आपकी कर्व हो गया या सर्कुलर हो गया उसकी रेडी वो कितनी होगी, लेंथ टू पाई आर होगी सरकमफ्रेंस की, और जो डिफ्लेक्शन एंगल हो गया और टोटल एंगल कितना हो गया थ्री सिक्सटी डिग्री। इस तरीके से मैंने सोल्व करके बताया था आप लोगों को लास्ट वीडियो में, ठीक है। तो वहाँ से गाइस जब हम इसकी लेंथ निकालेंगे तो लेंथ के इक्वल ये फॉर्मूला बन जाएगा आप लोगों का, ठीक है। और यहाँ से डिफ्लेक्शन एंगल अभी आपने निकाला ये कितना, सिक्सटी डिग्री। जब आप सारी वैल्यूज़ को पुट करोगे, रेडियस को भी पुट करोगे, तो पुट करने के बाद क्या आएगा आपके पास, कुछ इस तरीके से सॉल्व होकर के आएगा, ठीक है। लेकिन आपको लेंथ दे रखी है कितनी, सेवन हंड्रेड बाई टू, ठीक है, तो वो तो गलत है, इसको सॉल्व करने के बाद सेवन हंड्रेड बाई टू तो आ ही नहीं सकता, ठीक है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर जो बी था वो तो करेक्ट हो जाएगा, गलत मतलब रॉन्ग हो जाएगा, और जो ऑप्शन वन था वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर था वो आपके पास क्या होगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 158 का सही है। चलो इस क्वेश्चन का आंसर करो 159 का।
In a reverse curve the super elevation provided at the point of reverse curve curvature is. Guys आप लोगों को बताना है, मैंने कल uh, के लेक्चर में भी ये भी पॉइंट आपके साथ डिस्कस किया था कि रिवर्स जो कर्व होता है वो आपका क्या होता है, कहाँ पर उसको प्रोवाइड कराते हैं, ये सारी चीज़ें बता रखी थी। लेकिन अभी इस क्वेश्चन में हमसे ये पूछा कि जो रिवर्स कर्व आप लोगों के पास होगा उसमें जो सुपर एलिवेशन आप प्रोवाइड कराओगे at the point of reverse curvature, ठीक है, जो रिवर्स कर्वेचर वाला पॉइंट होता है वहाँ पर सुपर एलिवेशन बताना कितना होगा, जीरो, मिनिमम, मैक्सिमम या फिर dependent on elements of reverse curve. सब लोग सही आंसर करेंगे। देखो भाई इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। चलो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ एक बार किस तरीके का होता है आपका रिवर्स और कौन सा रिवर्स ऑफ कर्वेचर होता है। देखो भाई ये आपका रिवर्स कर्व है, ठीक है, जिसको कुछ लोग एस कर्व भी बोलते हैं, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखोगे, एस कर्व भी इसको बोला जाता है। और ये वही आपका एस कर्व है या वही आपका जो रिवर्स कर्व है जो आपका कहाँ पर यूज करा जाता है, रेलवे में, ठीक है, जो रेलवे ट्रैक आप बनाते हो, ठीक है, उसमें इसका यूज करते हो। और ये वाला जो पॉइंट होता है आपका, ठीक है, ये जो पॉइंट आप लोगों को शो रहा होगा, इधर से कर्व वन गया और यहाँ से आपका ये कर्व टू आया, तो जहाँ पर इस कर्व ने ज्वाइन किया है तो वो आपका क्या हो जाता है, आपका रिवर्स कर्वेचर हो जाता है, ठीक है। तो रिवर्स ऑफ कर्वेचर में आप लोगों को ध्यान रखना है गाइस, यहाँ पे अगर आपका ये वाला कर्व में आपने स्लोप दिया है तो यहाँ पे आपका स्लोप, यहाँ पे भी आपका स्लोप प्रोवाइड कराया जाएगा, ठीक है। लेकिन जो आपका इनर वाला स्लोप होता है वहाँ पर वहाँ कोई भी कर्व आपका स्लोप नहीं होता है, ठीक है। तो वहाँ पे उस केस में आप ध्यान रखोगे जो आपका स्लोप होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। कितना होता है, जीरो होता है, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखोगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है क्वेश्चन नंबर 160। ये क्वेश्चन भी गाइज काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे कह रहा है कि total angle of deflection of a transition curve is. Guys आप लोगों को बताना कि जो टोटल एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन होगा वो कितना होगा, ठीक है। यानी कि जो टोटल डिफ्लेक्शन एंगल होता है डेल्टा, ये आपको बता रखा है। और जो स्पायरल एंगल है एक तरीके से, स्पायरल एंगल कुछ लोग अल्फा लिखते हैं, सॉरी फाई लिखते हैं और कुछ लोग अल्फा लिखते हैं, ठीक है। इन दोनों से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अभी आप लोगों को बताना है कि सही ऑप्शन क्या होगा। Total deflection angle, guys total deflection angle जो होता है वो स्पायरल एंगल का वन बाई थर्ड होता है, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ टोटल डिफ्लेक्शन एंगल और स्पायरल एंगल होता क्या है। देखो जो हमारा कर्व होता है ट्रांजिशन कर्व, वो ट्रांजिशन कर्व तीन तरीके का होता है, ठीक है। तो उन तीन तरीके में से एक जो हमारा होता है वो स्पायरल कर्व होता है। सारी चीज़ें आपको हाईवे में बता रखी हैं, ठीक है। एक जो होता है आपके पास वो स्पायरल कर्व होता है। तो गाइस स्पायरल कर्व में होता क्या है कि आप लोगों के पास जो एंगल बनता है, मान लो कि आप ट्रांजिशन कर्व बना रहे थे, तो पहले आपके पास क्या होता है ट्रांजिशन कर्व के केस में आप सबसे पहले स्ट्रेट कर्व होता है, फिर उसके बाद क्या होता है सर्कुलर कर्व होता है। इसी तरीके से तो प्रोवाइड कराते हैं हम। तो गाइस होता क्या है कि जब आप किसी भी पॉइंट पर जहाँ पर आपका क्या होता है जो आपका ट्रांजिशन वाला कर्व था और सर्कुलर वाला कर्व था, जहाँ पर वो आपके ज्वाइन करते हैं, जब आप उस पॉइंट से क्या करते हो एक वहाँ से टेंजेंट ड्रॉ करते हो, ठीक है, और एक आपका जो इनिशियल वाला पॉइंट होता है वहाँ से आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो, तो उसके बाद जो एंगल आप लोगों का बनता है उसको हम क्या बोलते हैं गाइस, वो हमारे पास आता है स्पायरल एंगल, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखोगे। और ये जो पॉइंट आप लोगों को मिलता है ये मिलता है डिफ्लेक्शन एंगल का।
जिसे आप डेल्टा कहते हो। तो यही जो डिफ्लेक्शन एंगल होता है इस फाई का क्या होता है, वन बाई थर्ड होता है। फाई का क्या होता है, वन बाई थर्ड होता है, ठीक है। और आप लोगों को सो भी हो रहा होगा ये एंगल जो होगा वो कम होगा, ठीक है, और ये एंगल जो होगा फाई जो होगा वो ज़्यादा होगा। तो याद रखना इस फाई का क्या होता है, वन बाई थर्ड होता है ये वाला एंगल। क्लियर है। चलो इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे गाइस, क्वेश्चन नंबर 161 का, the shape of the vertical curve generally provide is. Guys आप लोगों को बताना है जो शेप ऑफ वर्टिकल कर्व होता है, ठीक है, वो कैसी होती है, सर्कुलर होती है, पैराबोलिक होती है, स्पायरल होती है, इलिप्टिकल होती है। सब लोग सही आंसर करेंगे। गाइज मैं आप लोगों को बता दूं जो वर्टिकल होता है आपका वो दो तरीके का होता है, ठीक है, एक तो सर्कुलर होता है और एक पैराबोलिक होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि जनरली आप कौन सा प्रोवाइड कराते हो, सर्कल, सर्कुलर या पैराबोलिक। तो आपको एक चीज़ तो क्लियर हो गई होगी कि इन दोनों में से एक ही सही आंसर होगा, ठीक है ना। तो अभी सब लोग सही आंसर बताएंगे कि जो आपका वर्टिकल कर्व होता है, ठीक है, उसमें कौन सी शेप प्रोवाइड कराते हैं। तो बिल्कुल गाइस जिनका आंसर पैराबोलिक है उनका बिल्कुल सही है। इसका जो सही आंसर हो जाता है वो क्या हो जाता है, पैराबोलिक, ठीक है। हम क्या करते हैं, पैराबोलिक कर्व को प्रोवाइड कराते हैं, सही है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो जर्क का इफेक्ट होता है ना हमारा, जर्क आपको पता है ना जर्क क्या होता है, जो rate of change of acceleration होता है, जर्क होता है, रेट ऑफ चेंज ऑफ जो एक्सेलरेशन होता है उसका इफेक्ट जो होता है इसको बहुत कम कर देता है, ठीक है। ये पैराबोलिक कर्व जो होता है इसलिए हम इसका यूज़ करते हैं, ठीक है। अभी गाइस इससे रिलेटेड मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखो पैराबोलिक कर्व जो प्रोवाइड कराते हैं उसका बहुत सारे रीज़न होते हैं। यहाँ पे देखो vertical curves provide to mean smoothly shift from one tangent grade to another tangent. आपको पता है जो वर्टिकल कर्व होता है इस तरीके का होता है, ठीक है। अब इसको प्रोवाइड कराने का रीज़न क्या होता है, देखो जब आपका एक टेंजेंट ग्रेड मतलब एक ग्रेड ये है जी वन और एक ग्रेड ये है आपकी जी टू। जब आपको क्या होता है जी वन ग्रेड से जी टू पे मूव करना होता है, अगर आप कर्व ना प्रोवाइड कराओ तो आपको जर्क का जो इफेक्ट है वो देखने को मिलेगा। लेकिन इस वर्टिकल कर्व की वजह से क्या होता है, ये जो जर्क वाला इफेक्ट होता है ना ये कम हो जाता है, ठीक है। स्मूथली क्या कर जाते हैं हम, एक ग्रेड से दूसरे ग्रेड पे मूव कर जाते हैं, इसलिए हम वर्टिकल कर्व को प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। और जनरली जो हम यूज करते हैं वो कौन सा कर्व यूज करते हैं, पैराबोलिक शेप का जो कर्व होता है वो हम यूज करते हैं, ठीक है। ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी। और भी गाइस इससे रिलेटेड बहुत सारे पॉइंट बनते हैं, वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये मैंने आप लोगों को बता दिया कि किस तरीके का आपका वर्टिकल कर्व होता है जब हम एक ग्रेड से दूसरे ग्रेड पे मूव कर रहे होते हैं, ठीक है। गाइस ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है, ये जो पॉइंट मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इससे डायरेक्ट तीन क्वेश्चन आपके बनते हैं। जो आइडियल शेप होती है समिट कर्व के लिए वो आपकी पैराबोलिक होती है, जो आइडियल शेप होती है वैली कर्व के लिए, ठीक है, वो आपकी क्यूबिक पैराबोला होती है। जो आपकी आइडियल शेप होती है ट्रांजिशन कर्व की वो क्लोथ-, क्लोथोइडल, ठीक है, जो आपका क्लोथ-, क्लोथोइडल या स्पायरल कर्व होता है आपका, वो आपका यूज करा जाता है, ठीक है। ये तीनों के तीनों पॉइंट आप लोग याद रखना है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोग के बनते हैं, ठीक है। समिट कर्व जो आपका इस तरीके का होता है, वैली कर्व जो नीचे की तरफ आता है, ठीक है, इस तरीके का होता है, ठीक है। और ट्रांजिशन कर्व आप लोगों को पता ही है, जिसकी जो रेडियस होती है वो इन्फिनिटी से लेकर के और फाइनली क्या होती है, एक फाइनाइट की तरफ, फाइनाइट वैल्यू की तरफ मूव करती है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है, ठीक है। अभी जो मैंने आप लोगों को ये रिलेशन बताया था जो डिफ्लेक्शन एंगल और स्पायरल एंगल में है, ठीक है, वो देखना कि इसी ट्रांजिशन कर्व से रिलेटेड था। यहाँ पे कह रहा है गाइस जो perpendicular offset set, perpendicular offset from the junction of transition curve and circular curve to the tangent is equal to. Guys question में क्या कह दिया कुछ पता नहीं चला, चलो समझते हैं। देखो यहाँ पे कह रहा है कि perpendicular offset from the junction of the transition curve and circular curve to the tangent is equal to. Guys आप लोगों को रिलेशन बताना है कि जो भी आपका क्या होगा टेंजेंट आप ड्रॉ करोगे, ठीक है, जो भी आप टेंजेंट ड्रॉ करोगे वो क्या होगा, शिफ्ट के कितने टाइम्स होगा, ठीक है। अच्छा पहले तो सम, समझेंगे कि शिफ्ट क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे, ठीक है। एक बार गाइस यहाँ पे आ जाओ, ये देखो यहाँ पे एक कर्व आप लोगों को शो हो रहा होगा, तो इस कर्व में आप लोगों से इस टेंजेंट पॉइंट की बात कर रहा हूँ, मैं आप लोगों को जूम करके बताता हूँ। यहाँ पे देखो गाइस, ये आपका क्या था, ट्रांजिशन कर्व था, फिर आपका सर्कुलर कर्व आया होगा, फिर ट्रांजिशन कर्व आया होगा। तो सी पॉइंट पे आपका एक ऐसा पॉइंट था जंक्शन पॉइंट। जंक्शन पॉइंट का मतलब ये होता है कि यहाँ से आपका सर्कुलर कर्व और यहाँ से फिर आगे को ट्रांजिशन कर्व स्टार्ट होगी। तो सी पॉइंट पे हमको जंक्शन मिला, ठीक है, और यहाँ से आपके पास ये ट्रांजिशन कर्व था, तो हमने यहाँ से टेंजेंट ड्रॉ कर दिया। तो गाइस ये जो आपने टेंजेंट ड्रॉ करा है इस पर आपने क्या ले लिया, एक ऑफसेट ले लिया, ठीक है, जो क्या था वाई, वाई ऑफसेट था, ठीक है। तो इसी वाई ऑफसेट को बताना है, ये वाई जो ऑफसेट है आपका वो शिफ्ट से जो होगा वो किस तरीके से रिलेटेड होगा, यानी कि शिफ्ट के कितने टाइम्स होगा। क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा कि क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, ठीक है। और देखो ये जो आप लोग मैंने बताया था डेल्टा, ये डेल्टा एंगल दे रखा, तो मैंने आप लोगों को ये डेल्टा ना मानकर क्या बताया था, फाई, ठीक है। तो ये आपको चेंजेस मिलेंगे देखने के लिए, कहीं डेल्टा तो कहीं फाई, ठीक है। याद रखना ये स्पायरल एंगल होता है जो आपका जंक्शन वाले पॉइंट से होता है, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखोगे। और ये जो अल्फा होता है गाइज, ये अल्फा आपका वो पॉइंट वो एंगल होता है जो आपका डिफ्लेक्शन एंगल होता है, जिसको हमने डेल्टा करके पढ़ा था, ठीक है, ये चीज़ भी आप याद रखोगे। और गाइज ये जो पी पॉइंट है ये वो पॉइंट है जहाँ पर आपका ट्रांजिशन का जो कर्व है वो खत्म हो रहा है और सर्कुलर कर्व जो है वो स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, ये चीज़ भी आप याद रखोगे। और एक्स जो डिस्टेंस है वो उसी पॉइंट तक की डिस्टेंस है, ठीक है। अब कहोगे आप सर ये बता क्यों रहे हो, तो देखो ये कुछ इक्वेशन आप लोगों के लिए है जो इक्वेशन आप लोगों को बाई हार्ट याद होनी चाहिए, ठीक है गाइज। सबसे पहले इक्वेशन आ जाती है जो आपका ट्रांजिशन कर्व होता है उसके लिए जो आपका स्पायरल एंगल होता है, ये जो L square upon two R L होता है, ठीक है। और इसको मॉडिफाई करके लिख सकते हैं हम, यदि हमारी जो स्मॉल एल है वो किसके कैपिटल एल के इक्वल हो जाए, तो यहाँ से जो डेल्टा की वैल्यू हो जाएगी वो एल अपॉन टू आर आ जाएगी, ठीक है, ये भी आप याद रखना। नेक्स्ट आती है आपकी जो इक्वेशन आती है वो आती है ट्रांजिशन कर्व की, ठीक है। तो गाइस ट्रांजिशन कर्व की वो इक्वेशन क्या होती है, ठीक है, जो स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है आइडियल के लिए, वो आपकी वाई इक्वल टू होती है एक्स की cube upon six R L, ठीक है, ये भी आप याद रखना। और नेक्स्ट आ जाता है आपके पास डिफ्लेक्शन एंगल, तो ये इसके लिए इक्वेशन आप याद रखना, ठीक है। चलो उसके आगे चलते हैं गाइस, और भी कुछ पॉइंट्स हैं, ठीक है, वो भी हम याद रखेंगे। ये देखो ये दोनों इक्वेशन आप लोगों को याद रखनी, मैंने आप लोगों को बता दिया, ये आपकी इक्वेशन होती है एक्स आपको डिस्टेंस बता दी, और ये आपकी शिफ्ट की इक्वेशन होती है गाइस, कौन क्या होती है शिफ्ट। और शिफ्ट मैंने आप लोगों को बहुत अच्छे से बता रखा है कि कर्व को हमको कितना शिफ्ट करना होता है और कैसे शिफ्ट करना होता है हाईवे इंजीनियरिंग में, ठीक है। हाईवे इंजीनियरिंग वाला ये पोर्शन है, तो दोनों फॉर्मूले ये भी आप याद रखोगे, ठीक है।
ये दोनों फॉर्मूले आप लोगों को याद होने चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले है, ठीक है। शिफ्ट देखो, एक बार शिफ्ट देख लो होता क्या है गाइज, ये देखो शिफ्ट होता क्या है कि जो जर्क वाला इफेक्ट होता है उसको कम करने के लिए हमको शिफ्ट करना होता है। अगर मान लो कि हम क्या करते हैं, इस तरीके से हमारा कर्व होता है तो सर्कुलर कर्व पूरा इस तरीके से जाता, तो हमने क्या करा इस सर्कुलर कर्व को क्या करा कि हमारे लिए ग्रेड थी वो चेंज करने में बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी होती, तो इसलिए हमने ट्रांजिशन कर्व, सर्कुलर कर्व और ट्रांजिशन कर्व को कंबाइन करके हमने एक कर्व प्रोवाइड कराया, ठीक है। और ये कर्व हमने प्रोवाइड कराया, एक्चुअल कर्व हमारा ये जाता बट हमने शिफ्ट कर दिया उसको कहाँ, डाउनवर्ड, थोड़ा सा नीचे हमने उसको शिफ्ट कर दिया और शिफ्ट करने के बाद कुछ कर्व हमको ये मिला। तो ये जो शिफ्ट हमने करा इसी की वैल्यू की बात कर रहा है। और ये जो शिफ्ट होता है आप लोगों के पास एल स्क्वायर अपॉन कितना होता है, ट्वेंटी फोर आर होता है। आर आपकी रेडियस होती है और एल जो होती है लेंथ ऑफ सर्कुलर कर्व वाली होती है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग याद रखना, ठीक है गाइस। चलो अब एक बार क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जो क्वेश्चन में हमसे पूछा था। देखो हमने मान लिया इक्वेशन जो ट्रांजिशन कर्व की ये होती है, ठीक है। स्टैंडर्ड केस में जो एक्स की वैल्यू थी वो कितनी हो जाएगी, एल हो जाएगी, तो वाई की वैल्यू आप लोगों के पास ये आ जाएगी, ठीक है। और शिफ्ट आप लोग देखोगे गाइस तो शिफ्ट की वैल्यू ये आ जाएगी, तो दोनों में हमें रिलेशन निकालना था, ठीक है। ये हमारा वाई जो था वो सी पॉइंट से जो हमने टेंजेंट लिया था ना, सी पॉइंट से जो वाई हमने क्या लिया था, ऑफसेट लिया था, और यहाँ से हमारी ये टेंजेंट थी, ठीक है। तो इसी की हमसे कह रहा है कि इसी से हम रिलेटेड इसका रिलेशन निकालना चाहेंगे। शिफ्ट हमारे पास ये होता है, तो जब आप इस शिफ्ट को सॉल्व करोगे तो ये 24 है, 24 को कितना लिख लोगे, सिक्स इंटू फोर, तो हमने फोर इंटू और ये L square upon six R कर दिया, और ये L square upon six R जो वैल्यू होगी ये किसकी होगी, वाई की, तो इसकी जगह हमने पुट कर दिया वाई, तो वाई अपॉन फोर आई गया। जब आप वाई निकालोगे तो कितना आ जाएगा, फोर टाइम्स ऑफ शिफ्ट, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखना गाइस, ये जो ऑफसेट हो जाएगा आप लोगों का वो कितना हो जाएगा, फोर टाइम्स हो जाएगा किसके, शिफ्ट के, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। कितना हो गया, फोर टाइम्स ऑफ शिफ्ट, ठीक है। इसी परपेंडिकुलर ऑफसेट की बात कर रहा था जो हमने वाई लिया था, ठीक है। आई थिंक आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करेंगे गाइस। इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे क्वेश्चन नंबर 163 का। If the radius of circular curve is five times the length of transition curve, guys आपसे कह रहा है कि जो रेडियस है सर्कुलर कर्व की वो फाइव टाइम्स है लेंथ ऑफ कर्व की, ठीक है। देन द स्पायरल एंगल, आपको स्पायरल एंगल बताना है क्या होगा, ठीक है। स्पायरल एंगल फाइव, ठीक है, फाइव आप लोगों को बताना है क्या होगा। जल्दी से सब लोग आंसर करेंगे। अभी फाइव का वैल्यू बताया था कितना होता है, ठीक है, फाइव का। जल्दी से सब लोग आंसर करेंगे गाइज। देखो जिन लोगों का भी आंसर ऑप्शन नंबर बी आया उनका बिल्कुल सही है। देखो भाई ये जो क्वेश्चन है थोड़े अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। अच्छे लेवल के क्वेश्चन का मतलब समझ रहे हो, जेई में तो मतलब इनमें से बहुत ही रेयर केस में क्वेश्चन पूछा जाएगा और डायरेक्ट क्वेश्चन होगा, जैसे कि ये एंगल ये क्वेश्चन है ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आपको करके जाने हैं, बट हाँ पता सारे क्वेश्चन आप लोगों को होने चाहिए क्योंकि एग्जामिनर तो कुछ भी पूछ सकता है ना यार। देखो ये फॉर्मूला भी आपको बताया था स्पायरल एंगल का, ठीक है। जब आप क्या करते हो स्मॉल एल इजिकल टू क्या कर दोगे, एल पुट कर दोगे स्टैंडर्ड केस में, तो आपका formula del is equal to कितना आ जाएगा, एल अपॉन टू आर, यही तो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको डिफ्लेक्शन एंगल जो मैंने आपको फाइव करके पढ़ाया था, इन्होंने डेल्टा इसको ले रखा है, बट कोई बात नहीं, हम इसको सोल्व करेंगे।
तो गाइस जब हमें कंडीशन ये दे रखी है कि R is equal to five L है तो स्पायरल एंगल हम निकालेंगे इस वैल्यू को। ये हमारा फॉर्मूला होता है कि डायरेक्ट आप लोगों को पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ठीक है। जब आप यहाँ से वैल्यू रखोगे, क्योंकि are is equal to आपको फाइव एल दे रखा, फाइव एल रखोगे तो एल से एल कैंसिल हो गया तो कितना आ गया वन बाई टेन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाओ गाइस, इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे 164 का, सब लोग आंसर करेंगे। If the L if L is the length of the transition curve, R is the radius of circular curve, then shift of the curve is directly proportional to. Guys shift का फॉर्मूला अभी आप लोगों को बताया था, एल स्क्वायर अपॉन कितना होता है टू आर, ठीक है। तो शिफ्ट हो जाएगी वो लेंथ के तो क्या हो जाएगी, स्क्वायर के प्रोपोर्शनल हो जाएगी, ठीक है। और जो आर है उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। देखो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। एस जो हो जाएगा आर के तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, और जो स्क्वायर है लेंथ का उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाओ गाइस। ये देखो ये फॉर्मूला शिफ्ट के लिए आपको सारा कंटेंट मिल जाएगा टेलीग्राम पे, वहाँ से आप ले लेना, ठीक है। चलो ये देखो गाइस, ये शिफ्ट वाला पोर्शन मैंने आप लोगों को बता दिया कब हम उसको शिफ्ट करते हैं जर्क इफेक्ट कम करने के लिए, ठीक है। चलो गाइस ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 165 गाइस, ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है। If an grade if an upgrade of 1.5% is followed by out uh, downward grade of 0.5% and rate of change of grade is 0.2% per 20 meter chain, then the length of the vertical curve. Guys काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अगर मैं कहूँ तो one of the most important question है कि आप कैसे कैलकुलेट करोगे length of the vertical curve, ठीक है। तो देखो इसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है, अगर लेंथ ऑफ कर्व आपको निकालनी होती है तो जो भी आपका चेंज इन ग्रेड है, चेंज इन ग्रेड है, ठीक है, जो भी आपका चेंज इन ग्रेड है और जो rate of change in grade है, rate of change in grade है, उन दोनों को आप क्या ले लोगे, रेशियो ले लोगे, तो आपके पास लेंथ ऑफ कर्व मिल जाएगा। किस तरीके से लेंगे, चलो एक बार आ जाओ गाइस, यहाँ पे देखो ये आपके पास फॉर्मूला होता है लेंथ ऑफ वर्टिकल कर्व निकालने का, ठीक है। अब हम कैसे निकालते हैं, कैसे हम डिफरेंस लेते हैं, तो एल्जेब्रिक डिफरेंस लेते हैं। एल्जेब्रिक का मतलब ये अगर आपके पास वर्टिकल कर्व था, ठीक है, ये आपके पास अपग्रेड था तो ये 1.5% हो गया, ये आपके पास डाउनवर्ड था तो ये कितना हो गया, माइनस के zero point zero five, minus के 0.5% हो गया, ठीक है। तो जब आप इनका क्या करोगे, जब इनको आप एक वैल्यू निकालोगे दोनों की, कंबाइन आप वो निकालोगे इनका ग्रेड, तो आप क्या करते हो दोनों को आप माइनस करोगे, ठीक है। तो प्लस के ये 1.5% हो गया, माइनस करोगे तो फिर एक माइनस ये ऑलरेडी होता है तो ये क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, ठीक है। और नीचे आती है आपकी permissible permissible grade rate of change of grade, ठीक है। तो ये क्या होती है guys, permissible value. Permissible value वो होती है जो आपको इंडियन स्टैंडर्ड क्या होता है आपको गिवन करता है, ठीक है, जो दिया हुआ होता है। कई बार क्या होता है परमिसिबल वैल्यू गिवन नहीं होती, तो उस केस में मैं आप लोगों को बता दूं, देखो रोड के केस में क्या होता है, ये वैल्यू आप लोगों के पास होती है सबमिट कर्व और वैली कर्व के लिए, ठीक है। और रेलवे के लिए क्या होता है, रेलवे के लिए गाइस ये वैल्यू आप लोगों के पास होती है, ठीक है, समिट कर्व और वैली कर्व के लिए, याद रखना थर्टी मीटर चैन के लिए होती है, ठीक है, जो नीचे आपकी वैल्यू होती है। लेकिन अभी हमको लेंथ ऑफ कर्व निकालेंगे तो ये वैल्यू हम यहाँ पर रखेंगे और नीचे आपको ग्रेड दे रखा है जीरो पॉइंट टू परसेंट आपका ग्रेड चेंज हो रहा है ट्वेंटी मीटर के लिए, ठीक है। तो हम इसका यूज़ करेंगे और यूज़ करके जब सोल्व करेंगे तो यहाँ से सही आंसर कितना जाएगा, दो सौ मीटर बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आई थिंक आप लोग गाइस सारे क्वेश्चन सॉल्व हो गए होंगे, क्लियर हो गए होंगे। अगर एक बार कोई कमेंट हो, मतलब किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके मुझे बता देना, ठीक है गाइस। तो thank you so much for watching this video, thank you.